सुप्रीम कोर्ट में आज nirbhayacase में दोषी ठहराए गए अक्षय की रिव्यू पिटीशन जो है उस पर सुनवाई होनी थी और रिव्यू पिटीशन जो है खारिज कर दी गई है। हालांकि ये सुनवाई कल होनी थी, लेकिन जिस तरह से चीफ जस्टिस ने तीन बेंच को ये के, केस जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया, तो आज सुनवाई हुई और तीन जज जज बैठे थे और तीनों ने इस रिव्यू पिटीशन पर एक मत से सहमति जताई कि रिव्यू पिटीशन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो अक्षय के वकील एपी सिंह जिन तथ्यों को सामने रख रहे थे उन तथ्यों का जिक्र पहले भी कोर्ट में किया जा चुका है। तो रिव्यू पिटीशन जब दाखिल की गई, इसमें कोई ऐसी नई बात वो नहीं कह रहे थे जिसे सुना जाए। तो तीनों जज का एक मत से यही डिसीजन था कि इसमें कुछ नया नहीं है। रिव्यू की बात अगर आप कर रहे हैं तो वो बातें, वो तथ्य सामने लाने चाहिए जो जिस पर शायद जज जो बैठे हैं वो विचार करें, क्योंकि ये पुनर्विचार याचिका थी, लेकिन इसमें कुछ विचार करने लायक नहीं है। जो भी अभी तक ट्रायल हुए हैं, जो भी केस चला है, जिस तरीके से जांच की गई है, उस वो सभी अभी तथ्य सही है और इसलिए ये रिव्यू पिटीशन खारिज कर दी गई है। क्या कुछ कहना है इस मामले में निर्भया के माँ बाप का? आइए वो भी आपको सुनवाते हैं।
देखिए, सुप्रीम कोर्ट का फैसला, ये सफ़र हम लोगों का बहुत दर्द भरा रहा है।
हम्म।
एक एक पल हम लोगों के लिए बहुत भारी था कि क्या होगा क्या।